ये सरकार पूरी तरह से हिटलर शाही व्यवस्था में इस सरकार को चलाने का काम कर रहे हैं। सड़कों पर आप देखिए, पुलिस के द्वारा लाठियां बरसाई जा रही। आखिर Nitish Kumar के हो क्या गया है? इनको लोकतंत्र पर भरोसा नहीं है, लोगों पर भरोसा नहीं है। इनको भरोसा है तो पुलिस पर, सदन के अंदर मार्शल पर। आप कभी सुशासन और विकास के नाम पर 2005 में आए थे, लेकिन ऐसा दिखता नहीं है। माननीय मुख्यमंत्री जी, आप आप थक चुके हैं, आप हार चुके हैं, आप लाचार दिखते हैं, आप बेबस दिखते हैं, इसलिए अब आपको इस्तीफा दे देने चाहिए। और बिहार तो मांगता है नौ, नौजवान युवा तेजस्वी प्रसाद यादव। आज क्या हुआ बिहार में?
हम्म।
क्या हाथ लगी? झुनझुन झुनझुना हाथ लगी।
विशेष पैकेज तो दिया गया कल।
सिर्फ योजना योजना दिया गया विभिन्न सेक्टरों में, चाहे हम रोड की बात कर लें, अन्य सेक्टर की बात कर लें, लेकिन सवाल था एक लाख पैंसठ हजार करोड़ का, जो आपने आरा में प्रधानमंत्री 2015 में आपने कहा था। कल हम लोग अपराध भ्रष्टाचार के मुद्दे पर और आईएएस अधिकारी संजीव हंस पर जो ईडी का छापा पड़ा है, सीबीआई के कई ठिकानों पर छापा पड़े हैं, सरकार को जवाब देना होगा।
कल उठाएंगे बात।
निश्चित तौर पर सदन के अंदर आवाज उठेगी।
नमस्कार, स्वागत है आपका Live Bihar में। मैं हूं आपके साथ संजीव सिंह। देखिए, biharvidhansabha का मानसून सत्र चल रहा है। इस दौरान विपक्ष महंगाई, बढ़ती अपराध, भ्रष्टाचार, पेपर लीक और विशेष राजकीय दर्जे जैसे अहम मुद्दे को लेकर के सरकार को सड़क से लेकर के सदन तक घेर रहे हैं। इसी क्रम में आज यूथ कांग्रेस के द्वारा पटना के बोरिंग रोड चौराहे पर जो है विरोध किया गया, विधानसभा घेराव मार्च निकाला गया था। इस दौरान वहां पर पुलिस प्रशासन ने यूथ कांग्रेस के तमाम कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज की, गंभीर चोटें आई है। कई ऐसे कार्यकर्ता हैं वो पूरी तरह से जख्मी हो गए हैं। इसी तमाम मुद्दे पे बातचीत करेंगे। हमारे साथ बात करने के लिए मोरवा विधायक सह आरजेडी प्रधान महासचिव ranvijaysahu जी हैं। क्या कहेंगे, सड़क से लेकर सदन तक तो घेरने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन लाठीचार्ज हुई है यूथ कांग्रेस पे।
देखिए, ये सरकार पूरी तरह से हिटलर शाही व्यवस्था में इस सरकार को चलाने का काम कर रहे हैं। सड़कों पर आप देखिए, पुलिस के द्वारा लाठियां बरसाई जा रही। सदन के अंदर आप देखिए तो जो माननीय सदस्य हैं, लोकतंत्र में जो अधिकार है विरोध करना सदन के अंदर संवैधानिक तरीके से biharvidhansabha के नियमावली के तहत, तो वहाँ मार्शल से रोका जाता है। आखिर Nitish Kumar के हो क्या गया है? इनको लोकतंत्र पर भरोसा नहीं है, लोगों पर भरोसा नहीं है। इनको भरोसा है तो पुलिस पर, सदन के अंदर मार्शल पर। तो बिहार में जो व्यवस्थाएं अभी हैं, चाहे हम अपराध की बात कर लें, चाहे बिहार में विशेष राज की बात कर लें, विशेष पैकेज की बात कर लें, भ्रष्टाचार की बात कर लें, एक आईएएस अधिकारी के यहाँ रेड होता है ईडी का, कहीं ना कहीं सरकार का अंग है वो।
हम्म।
तो बिहार सरकार पर रेड होता है। तो आज Nitish Kumar जी को जवाब देना चाहिए। Nitish Kumar जी चुप हैं, जवाब नहीं दे पा रहे हैं और बिहार की जनता जवाब चाहती है, जवाब पूछती है। तो जनता तो सब कुछ समझती है, सब कुछ देखती है और जनता तो फैसला लेती है। तो निश्चित तौर पर ऐसे नेताओं को दूर भगा दे।
क्या लग रहा है सरकार विपक्ष की आवाज़ को दबाना चाह रही है?
निश्चित तौर पे सरकार जो है पूरी तरह से लाठी के बल पर, पुलिस के बल पर, लोट गाली गोली के बल पर, मार्शल के बल पर सरकार चलाना चाह रही है, शासन व्यवस्था चलाना चाह रही है। जनता त्राहिमाम है। आप देखिए एक दिन में कितने मर्डर हो रहे हैं, क्या हो रहा है इस बिहार में? यह कैसा राज्य है, कैसा सुशासन है? आप कभी सुशासन और विकास के नाम पर 2005 में आए थे, लेकिन ऐसा दिखता नहीं है। माननीय मुख्यमंत्री जी, आप आप थक चुके हैं, आप हार चुके हैं, आप लाचार दिखते हैं, आप बेबस दिखते हैं, इसलिए अब आपको इस्तीफा दे देने चाहिए। और बिहार तो मांगता है नौ, नौजवान युवा तेजस्वी प्रसाद यादव।
आईएएस के घर पे रेड की अगर आपने बात की है, कई ठिकानों पर रेड हुई है। तेजस्वी यादव भी जब आ, सरकार में थे, साथ चल रहे थे, तो उसमें उन पर भी रेड हुई थी, तो उसको लेकर के उनसे जवाब मांगा गया था। क्या लग रहा है सरकार बचा रही है?
यही तो बड़ा सवाल है। जब बिहार के तत्कालीन उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव थे उप, उप मुख्यमंत्री, और जब सीबीआई की रेड हुआ था तो माननीय Nitish Kumar जी ने कहा था कि आप 24 घंटा में स्पष्टीकरण करिए, और उनके लिए सरकार उन्होंने तोड़ दी थी, टूट के चले गए थे, एनडीए के पास चले गए थे।
हम्म।
आज संजीव हंस कौन है?
हम्म।
एक आईएएस अधिकारी है, बिहार का एक बड़ा जो हमारा बिजली विभाग है, डिपार्टमेंट है, उसके उच्च अधिकारी हैं, तो उनके यहाँ रेड होता है, इसका मतलब सरकार के यहाँ रेड होता है। तो ऐसे नेताओं को लाज लगनी चाहिए, लज्जा होनी चाहिए। भारतीय जनता पार्टी के साथ पार्टनर बने हुए हैं। इन्होंने कहा था हम विशेष राज्य का दर्जा लेंगे, विशेष पैकेज लेंगे। आज क्या हुआ बिहार में?
हम्म।
क्या हाथ लगी? झुनझुन झुनझुना हाथ लगी।
विशेष पैकेज तो दिया गया कल।
सिर्फ योजना योजना दिया गया विभिन्न सेक्टरों में, चाहे हम रोड की बात कर लें, अन्य सेक्टर की बात कर लें, लेकिन सवाल था एक लाख पैंसठ हजार करोड़ का, जो आपने आरा में प्रधानमंत्री 2015 में आपने कहा था, गला फाड़ फाड़ के कहा था। तो बिहार की जनता पूछती है कहाँ गए हमारा अधिकार, कहाँ गए हमारे अच्छे दिन, कहाँ गए हमारे विशेष राज्य का दर्जा, विशेष पैकेज, पटना यूनिवर्सिटी को सेंट्रल यूनिवर्सिटी, कई तरह के आपने वादा किया था। तो बिहार के साथ धोखा है। आपने नौजवानों को दो करोड़ नौकरी देने की बात की थी, आपने कहा था किसानों का आय दुगुना करूंगा, आपने कहा था 2022 तक सब गरीब के पक्के मकान बनाऊंगा, लेकिन सारे आपके घोषणा जुमला निकले, जनता आपको माफ नहीं करेगी।
एक आइए संजीव हंस को लेकर सवाल लेना चाहेंगे, क्या कल आप लोग इस मुद्दे को सदन में उठाएंगे, क्योंकि ये भी एक गंभीर मुद्दा है।
निश्चित तौर पे कल हम लोग अपराध भ्रष्टाचार के मुद्दे पर और आईएएस अधिकारी संजीव हंस पर जो ईडी का छापा पड़ा है, सीबीआई के कई ठिकानों पर छापा पड़े हैं, सरकार को जवाब देना होगा।
कल उठाएंगे आवाज,
निश्चित तौर पर सदन के अंदर आवाज उठेगी।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत करने के लिए। तो हमारे साथ बातचीत कर रहे थे ranvijaysahu जी ने साफ तौर पे कहा आईएएस संजीव हंस के कई ठिकानों पर जिस प्रकार से छापा पड़ा है, इसको लेकर के कल सदन में हम लोग आवाज़ उठाएंगे। और साथ ही साथ लगातार जिस प्रकार से बिहार में अपराध बढ़ रहे हैं, पेपर लीक हो रहे हैं, विशेष राज्य की दर्जा की अगर बात करें, तमाम मुद्दे को लेकर के जिस प्रकार से आज यूथ कांग्रेस की तरफ से प्रदर्शन किया जा रहा था, विधानसभा मार्च निकालकर विधानसभा को घेरने की जो तैयारी की गई थी, इस दौरान उस पर लाठीचार्ज हुई। इसको लेकर के उन्होंने साफ तौर पर कहा कि सरकार विपक्ष की आवाज़ को दबाना चाह रही है। और भी क्या कुछ कर रहे थे आप भी सुन रहे थे, आप भी अपनी राय प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स के माध्यम से दे सकते हैं। आप देख रहे थे Live Bihar. बहुत बहुत धन्यवाद।